हेलो my soul family कैसे हैं आप सब? एंड आई होप आप सब अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे और अपना इनर वर्क ज़रूर कर रहे होंगे जहाँ पे भी होंगे। मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल में। Thank you so much मेरे इस चैनल को इतना सपोर्ट करने के लिए, मुझे इतना सारा प्यार देने के लिए। And I am very glad कि मैं आपकी किसी भी तरीके से हेल्प कर पाती हूँ, चाहे वो कोई भी स्पिरिचुअल इंफॉर्मेशन शेयर करके हो या कोई भी टैरो कार्ड मैसेज रीडिंग के थ्रू। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please like, share and subscribe to the channel, जिससे कि सारे इंपॉर्टेंट मैसेजेस आप तक पहुँच सकें, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी की स्पिरिचुअल जर्नी के लिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं और आज का वीडियो है मेरा 2112 पोर्टल के ऊपर। 2112 पोर्टल 2021 जो कि आज की डेट है, ये क्यों इतना इम्पोर्टेंट पोर्टल है और ये क्यों इतना ज़रूरी पोर्टल है और इसमें क्या-क्या आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं, क्या ये पोर्टल Energies लेकर के आ रहा है, वो सब कुछ हम इस वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले तो हम ये जानते हैं कि ये पोर्टल क्यों इतना इम्पोर्टेंट है, ठीक है। बेसिकली 2112 यानी कि 21 दिसंबर 2021 ये पोर्टल जो है, ये इसको हम डोरवे बोल सकते हैं, ठीक है। एक डोरवे है या फिर हम ऐसा बोल सकते हैं कि एक विंडो है, एक कॉस्मिक डोर है जो कि हम सभी के लिए अवेलेबल है ताकि हम एक्सेस कर सकें हमारी अलाइनमेंट जो कि हमारी हायर सेल्फ से है, ठीक है। यानी कि हम खुद को अलाइन कर सकें हमारी हायर सेल्फ से। ये एक ऐसा कॉस्मिक डोर है, यानी कि ऐसा एक डोर ओपन है इस समय, एक ऐसी विंडो खुली हुई है जिससे आप पास करके, जिससे आप अंदर जा करके आप अपनी खुद की हायर सेल्फ से आप अलाइन हो सकते हैं, ठीक है। आपको एक इंटेंशन देना है बिलीव, यानी कि आप बिलीव करते हैं, आप विश्वास करते हैं, ठीक है। इस बिलीव के, इस बिलीव को आपको इंटेंशन क्रिएट करना है, यानी कि आप जो भी इस पोर्टल में मैनिफेस्ट करना चाहेंगे, जो भी मैनिफेस्टिंग करेंगे, वो सब कुछ मैनिफेस्ट होगा। ये पोर्टल बहुत ही इम्पॉर्टेंट है फॉर मैनिफेस्टिंग, यानी कि इस समय मैनिफेस्टिंग पावर्स इतनी स्ट्रांग है कि जो भी आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं वो मैनिफेस्ट हो जाएगा आपकी लाइफ में, ठीक है। तो आप जो है जो भी मैनिफेस्ट करें उसमें इंटेंशन डाल सकते हैं बिलीव का, कि I believe, मैं विश्वास करता हूँ डिवाइन पे, मैं विश्वास करता हूँ डिवाइन पे, मैं विश्वास करता हूँ यूनिवर्स पे, मैं विश्वास करता हूँ अननोन पे, मैं विश्वास करता हूँ खुद पे, ठीक है। तो आप ये विश्वास, बिलीव का वर्ड यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब हम जानते हैं और क्या हम देख सकते हैं इस पोर्टल के अंदर।
सो बेसिकली मैंने आपको बताया कि ये एक एनर्जेटिक पोर्टल है, एक एनर्जी गेटवे है या डोरवे है या फिर एक ऐसी विंडो है, ठीक है। तो इस एनर्जी पोर्टल जो ये खुल रहा है, इसमें आप अलाउ, ये पोर्टल आपको अलाउ कर रहा है कि आप क्वांटम फील्ड में आप खड़े हो सकते हैं, खुद की डायमंड मरखाबा फील्ड जिससे आपकी कनेक्टेड है, अटैच है, जो कि मदर की जो मदर अर्थ की जो डायमंड ग्रिड है, वहाँ पे जो आपकी डायमंड मरखाबा फील्ड अटैच है वो आप एक्टिवेट कर सकते हैं। यानी कि आपकी खुद की डायमंड मरखाबा फील्ड उसमें आप जाके खड़े हो सकते हैं, उसको आप एक्टिवेट कर सकते हैं, उसमें जाके आप अटैच कर सकते हैं खुद को, ठीक है। ये एक्टिवेट कर रहा है आपके खुद के हायर एस्पेक्ट्स ऑफ सेल्फ को, आपके थर्ड आई को, आपके हार्ट चक्रा से, यानी कि एक बेसिकली एक ट्रायंगल कनेक्शन बना रहा है ये आपके खुद का हार्ट जो हायर, जो आपका हायर सेल्फ है, ठीक है, फिर आपका बॉडी जो फिजिकल और एथरिक बॉडी होती है, और आपकी सोल जो आपकी सोल और ओरिजिनल डिवाइन सोल ब्लूप्रिंट है, 15 डायमेंशन सोल ब्लूप्रिंट है जिसको हम डिवाइन क्राइस्ट भी बोलते हैं, इन तीनों का एक ट्रायंगल क्रिएट कर रहा है, ठीक है। अब मैंने आपको बताया कि ये जो है बेसिकली बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्टल, और ये पोर्टल के ओपन होने की वजह से आपका जो डायमंड मरखाबा ग्रिड है वो एक्टिवेट हो रहा है। तो आप अब जो है अपना खुद का जो कॉस्मिक डिवाइन कनेक्शन है मदर अर्थ के साथ वो फील कर पाएंगे, ठीक है। आपके अंदर की डिवाइन फेमिनिन या डिवाइन मैस्कुलिन एस्पेक्ट्स की मर्जिंग हो रही है, यानी कि उनका मिलना हो रहा है, यूनियन हो रहा है। अगर आपकी अभी तक डिवाइन फेमिनिन और divine masculine, inner divine masculine और इनर डिवाइन फेमिनिन का यूनियन नहीं हुआ था तो इस पोर्टल में वो यूनियन हो रहा है। बहुत सारी कार्मिक हीलिंग कंप्लीट हो रही है और ट्विन फ्लेम सोल यूनियंस हो रहे हैं, यानी कि जो ट्विन फ्लेम जर्नी में है उन ट्विन फ्लेम्स के यूनियंस होंगे। फिजिकल यूनियंस, फिजिकल यूनियन हो सकते हैं, उनके मैरिजेस हो सकती हैं। सो ये पोर्टल ट्विन फ्लेम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और, और क्या हम इस पोर्टल में देख सकते हैं? इस पोर्टल में आपको नई सोल टीम्स असाइन हो रही हैं, यानी कि जो चाहे वो ह्यूमन सोल टीम्स हैं या स्पिरिचुअल सोल टीम्स हैं जो आपको गाइड कर रहे थे, आपकी स्पिरिचुअल सोल टीम्स थी जो आपको पहले गाइड कर रही थी आपकी स्पिरिचुअल जर्नी में, अब वो सोल टीम आपकी रिप्लेस हो रही है, वो नई सोल टीम आ रही है। ह्यूमन फॉर्म में भी आप, हो सकता है आपके आसपास सब कुछ चेंज हो रहा हो, आपके फ्रेंड्स जिनसे आप अभी डील कर रहे थे लास्ट एक दो महीने में वो चेंज हो रहे हैं और नए लोग आपकी लाइफ में इस समय एंटर हो रहे हैं, ठीक है। या फिर आप जिन स्पिरिचुअल लीडर्स को आप फॉलो करते थे, ठीक है, यूट्यूब पे जिन लोगों को आप देखा करते थे, हो सकता है कि उनको आप रिप्लेस करके कुछ नए चैनल को आप सब्सक्राइब कर रहे हो, नए लोगों के साथ कांटेक्ट क्रिएट कर रहे हो आप यूट्यूब पे। यहाँ तक कि जो आपको गाइडेंस जिस तरीके से आपको मिला करती थी, फॉर एग्जाम्पल अगर आपको आपकी स्पिरिचुअल टीम आपको गाइड करती थी एंजल नंबर्स कुछ सेंड करके, जैसे कि ट्वेल्व ट्वेल्व सेंड कर दिया या फिर ट्वेल्व ट्वेंटी वन करके सेंड कर दिया या ट्रिपल वन सेंड कर दिया, इलेवन इलेवन सेंड कर दिया, तो अब आप देखेंगे कि उस पैटर्न में भी पूरा चेंज है, ठीक है, वो चेंज हो जाएगा। मतलब जिस तरीके से जो आपको स्पिरिचुअल टीम आपको सपोर्ट कर रही थी, गाइड कर रही थी, उस पैटर्न में आप एक चेंज देखेंगे। हो सकता है कि आपकी बैटरी हो रही है सिक्सटी फाइव परसेंट और आपका टाइम, जो टाइम दिखा रहा है उसके बाजू में, हम आपको पता है मोबाइल फ़ोन में टाइम होता है, तो टाइम दिख रहा है आपको वन और फिफ्टी सिक्स, ठीक है। तो आप देख रहे हैं ऐसे sixty five, fifty six, eleven eleven ही हो रहा है ये बेसिकली, लेकिन उसका तरीका चेंज हो गया सिक्सटी फाइव, फिफ्टी सिक्स। तो ये नई स्पिरिचुअल टीम असाइन हो रही है आपको। तो आप देखेंगे कि जो आपको गाइडेंस मिल रही थी उसमें भी चेंज आएगा अब, ठीक है। और ये वो टाइम है जहाँ आपने अब बीज बो दिया है, अब आपका टाइम आ गया है कि जो भी बीज आपने बोया है उसका फल आपको मिलेगा। अगर आपने कुछ एप्पल के सीड्स डाले हैं तो अब आपको एप्पल ही मिलेगा, ठीक है। तो ये समय आपका वो है कि जो आपने बोया था वही आपको मिलने वाला है, ठीक है। कर्मा रिटर्न टाइमिंग है बेसिकली ये। हम ये भी देख सकते हैं कि जो हमारे ओल्ड स्ट्रक्चर्स हैं वो फॉल, मतलब वो टूट रहे हैं, वो बिखर रहे हैं, वो ख़त्म हो रहे हैं। और सारे सिस्टम्स अचानक से आप देखेंगे कि वो अपने, वो मतलब वो बेसिकली फॉल आउट हो रहे हैं, उनका वो, वो हो सकता है कि वो बंद हो जाएं, जिस तरीके से वो काम करते थे वो ख़त्म हो जाए। क्योंकि ये सब कुछ इसलिए हो रहा है कि पुराने स्ट्रक्चर्स इसलिए फॉल हो रहे हैं, इसलिए गिर रहे हैं, इसलिए ख़त्म हो रहे हैं, इसलिए बंद हो रहे हैं, ताकि कुछ नए क्रिएट करने की स्पेस हम बना सकें। आप जब तक कुछ नया नहीं क्रिएट कर सकते, जब तक आप पुराना नहीं ख़त्म कर देते। तो पुरानी चीज़ें ख़त्म हो रही हैं, पुराने स्ट्रक्चर्स ख़त्म हो रहे हैं, ताकि आप कुछ नया क्रिएट कर सकें। ट्वेंटी वन ट्वेल्व पोर्टल जो है वो आपको नेसेसरी इंपॉर्टेंट कोड्स प्रोवाइड कर रहा है, जो कि हमारे लिए बहुत ज़रूरी है उस चेंज के साथ अलाइन होना जो कि चेंज आ रहा है, और सारे सॉल्यूशन देखना जहां हम चैलेंजेस फेस किया करते थे। अगर आप किसी अपने लाइफ में किसी पॉइंट ऑफ एरिया में आपको चैलेंजेस मिल रहे थे, उस चैलेंजेस में की जगह अब आपको सॉल्यूशंस मिलेंगे। ये पोर्टल आपके लिए सॉल्यूशंस लेके आ रहा है, ठीक है। तो वो सॉल्यूशंस लेके आ रहा है, इसलिए वो कोड्स आपको मिल रहे हैं इस समय। ये पोर्टल आपको वो कोड्स दे रहा है जो कि आपके लिए ज़रूरी हैं उन चेंजेस के साथ, उन सॉल्यूशन के साथ अलाइन करने के लिए। बेसिकली ये परफेक्ट अपॉर्चुनिटी है हमारे लिए कि हम इस एनर्जी को यूज़ करें हमारी खुद की ओन क्लियरिंग करने के लिए, हमारी हीलिंग करने के लिए और हमारा ट्रांसफॉर्मेशन क्रिएट करने के लिए। जो भी आपको सर्व नहीं कर रहा था, बैठिए अपने साथ और पूछिए कि अभी भी आपके अंदर क्या चीज़ें हैं जिनको आपको let go करना है, जो आपके साथ नहीं सर्व कर रही, आपके हाईएस्ट सेल्फ के साथ अब वो नहीं चल रही है, आपको उसको let go करना है। बेसिकली फियर, ठीक है। अब जो है अगर आपको किसी चीज़ से डर लगता था, फियर लगता था, तो आप उस चीज़ को भी let go कर रहे हैं।
ठीक है? और आप उन अनफिनिश्ड बिज़नेस को भी बंद करने वाले हैं। ये पोर्टल उन सभी अनफिनिश्ड बिज़नेस को भी बंद करने वाला है, यानी कि गुड बाय कहने वाला है पास्ट को। जो भी आपके पास चीज़ें चल रही थी, वो अब आपकी लाइफ में नहीं रहेंगी, वो निकल जाने वाली है इस पोर्टल की वजह से, ठीक है? जिससे कि आप अपनी लाइफ में अब वो स्पेस क्रिएट कर रहे हैं ताकि आप अपनी ड्रीम्स को मैनिफेस्ट कर सकें बाय रिलीजिंग your fear. जैसे मैंने आपको बताया कि ये पोर्टल बहुत ही इंपॉर्टेंट है फियर को रिलीज करने के लिए। तो जिस भी चीज़ का आपको फियर लगता था, उस चीज़ को आप, ये पोर्टल क्या कर रहा है कि निकाल के आपकी लाइफ से let go कर रहा है, निकाल के फेंक दे रहा है ताकि आप अपनी ड्रीम्स को मैनिफेस्ट कर सकें। चाहे वो let go करना हो आपके किसी भी पास्ट बिहेवियर की तरीके, कोई भी पास्ट बिहेवियर है आपका, या फिर आपका पास्ट एटीट्यूड है, या कोई भी पास्ट रिलेशनशिप है जो आपके साथ अब सर्व नहीं करता, आपके हायर सेल्फ के साथ आपको सर्व नहीं करता, उसको आप अब let go कर सकते हैं। मे बी हो सकता है पहले नहीं कर पा रहे हो, लेकिन इस पोर्टल की वजह से अब आप उसको let go कर पाएँगे, अब उसको आप अपनी लाइफ से निकाल पाएँगे, ठीक है? क्योंकि आपको पुराने बैगेज को कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, जो कि अब आप एंटर हो रहे हैं एक नई न्यू हायर फ्रीक्वेंसीज में, हायर डायमेंशंस में। तो जब आप एक न्यू डायमेंशंस में, न्यू हायर फ्रीक्वेंसीज में एंटर हो रहे हैं, तो आप पुराने बैगेज को लेकर के उसमें एंटर नहीं हो सकते। तो जितना भी ओल्ड बैगेज आप कैरी कर रहे थे, वो सब कुछ अब यहाँ पे इस पोर्टल में रिलीज हो जाने वाला है। इस समय आपका जो कनेक्शन है वर्ड्स के साथ, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उस समय उसकी पास एक्स्ट्रा पावर है। इसका क्या मतलब है? यानी कि जो भी वर्ड्स आप यूज़ कर रहे हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उन पे ध्यान दीजिए कि आप क्या वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि इस समय उन वर्ड्स में एक्स्ट्रा पावर है, क्योंकि इस समय मैनिफेस्टेशन पावर्स बहुत हाई हैं। जैसे मैंने आप सभी को बताया कि इस समय आप कुछ भी करेंगे मैनिफेस्ट, वो मैनिफेस्ट हो जाएगा। तो ऐसे वर्ड्स यूज़ कीजिए जो कि आपके मैनिफेस्टेशन में हेल्प ही करे। तो ठीक है, तो आप उन वर्ड्स को सोच समझ के यूज़ कीजिए, मतलब देखिए, थोड़ा ध्यान दीजिए कि आप क्या वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं, क्या शब्दों का यूज़ हो रहा है आप में। इस समय वर्ड्स के पास, यानी शब्दों के पास एक्स्ट्रा पावर है टू मैनिफेस्ट इन रियलिटी, यानी कि वो वर्ड्स के पास में एक्स्ट्रा पावर्स हैं कि वो आपकी रियलिटी में मैनिफेस्ट हो जाएँगी, ठीक है। बहुत सारे डीएनए अपग्रेड्स हो रहे हैं, huge level of DNA upgrade हो रहा है इस समय, ठीक है। और मैंने, और जो है ये पोर्टल आपको हेल्प करेगा कि आपका ट्विन फ्लेम, जो लोग अभी भी मतलब हैं तो वो ट्विन फ्लेम जर्नी में, लेकिन वो अभी तक अपने ट्विन फ्लेम से नहीं मिल पाए हैं, वो उन्हें नहीं पता उनका ट्विन फ्लेम कौन है, कहाँ है। तो ये ये पोर्टल जो है आपके ट्विन फ्लेम से मिलने के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट पोर्टल है। अब आप इस पोर्टल की वजह से अपने ट्विन फ्लेम से मिलेंगे एकदम अनएक्सपेक्टेड वे में, मतलब हो सकता है अचानक, जैसे मैं आपको एग्जांपल एक दो दूँ कि अगर आप मान के चलिए आप सब्ज़ी खरीदने जा रहे हैं मार्केट में और वहाँ जाके आप बस सब्ज़ी खरीद रहे हैं और बिल काउंटर पे पहुँच रहे हैं तो आपको पीछे आपका ट्विन फ्लेम मिल सकता है खड़ा हुआ और आपको पता चलेगा ये आपका ट्विन फ्लेम है। वहाँ आपको ये नहीं, आप तो सब्ज़ी खरीदने जा रहे थे, ठीक है, लेकिन वहाँ जा कर के आपको पता चल रहा है कि वहाँ आपका ट्विन फ्लेम है। तो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड वे में, जहाँ आप सोच भी नहीं सकते, ऐसे अनएक्सपेक्टेड वे में आप अपने ट्विन फ्लेम से इस पोर्टल की वजह से अब मिल पाएँगे, ठीक है। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट गेट है असेंशन के लिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइम है कि आप अपनी फ्रीडम वापस ले सकें, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया कि ये एक कॉस्मिक डोर है या गेटवे है या विंडो है जो कि हमें अवेलेबल करा रहा है हायर एक्सेस, मतलब हम अब higher power, higher access, higher divine हमारी जो फ्रिक्वेंसीज है अब उन्हें हम एक्सेस कर सकते हैं, हमारी हायर सेल्फ है उसको हम एक्सेस कर सकते हैं, वो हमारे पास अब अवेलेबल है, ठीक है। सो, और आपको मैं ये बता सकती हूँ कि इस पोर्टल में जो ट्रुथ है वो बाहर आएगा, यानी कि जो भी सच है, चाहे कुछ गवर्नमेंट में लेकर के इल्यूजन चल रहे थे, आप पॉलिटिक्स उठा के देख सकते हैं, आपकी सोसाइटी में, घर में, आपके जॉब में, आपके करियर में, आपके रिलेशनशिप में, आपके किसी भी पार्ट ऑफ लाइफ में जो भी इल्यूजन चल रहे थे, जो भी भ्रम चल रहे थे, उन पे से अब पर्दा हटेगा और रियल सच क्या है, रियल ट्रुथ क्या है, वो आपके आंखों के आगे आएगा, ठीक है। यानी कि आपको रियल ट्रुथ जो है अब दिखेगा सरफेस पे, यानी कि लोग चाह के भी उस आ, सच को अब नहीं छुपा पाएंगे, वो सच अपने आप आगे आएगा, आप लोगों के आगे आएगा, ठीक है। बहुत सारे एनर्जेटिक चक्रा का एक्सपेंशन चल रहा है, एक्टिवेशन चल रहा है। बेसिकली आपका थर्ड आई, क्राउन चक्र, हार्ट चक्र, रूट चक्र, ये चार चक्र जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोगों के ये चार चक्र का अपग्रेडेशन चल रहा है, अपग्रेड चल रहा है, ठीक है, इनका एक्सपेंशन चल रहा है। तो हो सकता है कि आपको सर में दर्द महसूस हो, ऐसा लग रहा है आपको कि आपको चक्कर आ रहा है, या वाइब्रेशंस फील हो रही हैं, या फिर आपको लेफ्ट साइड बहुत दुख रहा है आपके सर में, या राइट साइड बहुत दुख रहा है। अब हो सकता है कि आपको स्वेट्स बहुत आए, यानी आपको पसीने बहुत आए, या फिर आपको ऐसा लगे कि आपके आपके मतलब एकदम चेस्ट पे बहुत हैवी फील हो रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे कोई चढ़ गया, किसी ने आपका चेस्ट बिल्कुल दबा दिया और आप सांस नहीं ले पा रहे हो, ऐसा हो सकता है, ठीक है। तो ये सारे सिम्टम्स जो हैं आपका, हो सकता है डाइजेशन प्रॉब्लम भी हो, ठीक है, या फिर वॉमिट जैसा लगे आपको एकदम से, और भूख ना लगे, या बिल्कुल, या फिर बहुत ज़्यादा भूख लगे, ऐसा भी हो सकता है। और पानी पीने की बहुत ज़्यादा लगेगा आपको। और मैं आपको ये एडवाइस भी करूँगी कि इस टाइम पीरियड में आप जितना हो सकता है उतना फ्लूइड कंज्यूम करें, यानी जितना हो सकता है उतना ज़्यादा आप पानी पिएँ, क्योंकि इस समय बहुत सारे आपके चक्रों का एक्सपेंशन चल रहा है, ठीक है। आपके इनर चाइल्ड वुंड्स और एंसेस्ट्रल कर्मा ये ख़त्म हो रहे हैं आपकी लाइफ से, यानी कि अगर आपके अंदर कोई इनर चाइल्ड वुंड था उसकी हीलिंग कंप्लीट हो रही है। आपका कोई पेरेंट वुंड था यानी father healing, mother healing, inner child wounds, इन सभी की हीलिंग हो रही है इस पोर्टल के दौरान। और जो भी आपका एंसेस्ट्रल कर्मा था पेंडिंग वो भी कंप्लीट हो रहा है, वो भी पूरा हो रहा है। एंसेस्ट्रल लिनिएज जो चलता आ रहा था, एंसेस्ट्रल पैटर्न जो चलता आ रहा था, या जो भी एंसेस्ट्रल कर्मा चल रहा था वो अब पूरा हो रहा है, वो भी उसकी भी हीलिंग हो रही है, ठीक है। ड्रीम्स इस समय पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, आप उन पे प्लीज़ ध्यान दीजिए कि आप क्या ड्रीम्स देख रहे हैं, ठीक है, क्योंकि इस समय हो सकता है कि आपको आपके पास्ट लाइफ मेमोरीज दिखाई दें सपने में, ठीक है। हो सकता है कि आप अपने उन लोगों को देखें जो आपके घर में अब जैसे वो मर चुके हैं, जैसे कि आपके दादाजी हो सकते हैं, दादी जी हो सकती हैं, नाना नानी हो सकते हैं, या पर दादा पर नानी पर जो भी हैं, या फिर आपके घर में कोई भी जो आप अब आपके घर में नहीं है, वो आप पहले थे, आपके फैमिली मेम्बर्स जो अब नहीं है अवेलेबल इस थ्री डी में नहीं है, वो मर चुके हैं। हो सकता है आप उनको कंटिन्यू अब आप सपने में देख रहे हो, ठीक है, ये पॉसिबिलिटी है। तो प्लीज़ ध्यान दीजिए कि वो क्या मैसेज है। जैसे मैंने आपको बताया कि उनको देखने का मतलब ये कि आपके जो सबकॉन्शियस माइंड है उनकी हीलिंग हो रही है। बेसिकली ये पोर्टल जो है आपका सबकॉन्शियस माइंड की हीलिंग कर रहा है कंप्लीट, ठीक है। जो लोग अपना मेडिटेशन इनर वर्क कंप्लीट कर रहे थे, बिल्कुल अच्छे से काम कर रहे थे अपने ऊपर, उनका सबकॉन्शियस माइंड जो है इस समय हील हो रहा है, उनकी हीलिंग कंप्लीट हो रही है, उनके सबकॉन्शियस माइंड की हीलिंग कंप्लीट हो रही है, जिसकी वजह से उनका डायमंड मरकाबा ग्रिड जो है वो एक्टिवेट हो रहा है, ठीक है। तो हो सकता है कि आप अपने पास्ट लाइफ्स को भी देख सकते हो, हो सकता है आपको कुछ मेमोरीज फ्लैशेस दिखाई दे रहे हों जो आपके पास्ट लाइफ मेमोरीज हों, या फिर आपके बचपन की कुछ चीज़ें हों, कुछ वूंड जो आपके बचपन के थे, वो सब कुछ आप इस समय सपने में देख सकते हैं। दूसरी चीज़, इस समय एस्ट्रल ट्रैवल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, ठीक है। तो हो सकता है कि इस समय जब आप सोने जाते हैं तो आप एस्ट्रल ट्रैवल बहुत कर रहे हैं, ऐसा आप जानबूझ के नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपके साथ हो रहा है कि आप बहुत ज़्यादा एस्ट्रल ट्रैवल कर रहे हैं, ठीक है। तो ये भी पॉसिबिलिटी है, एस्ट्रल ट्रैवल से इस समय इंक्रीज हो चुके हैं। तो आ, मेरी आपको यही एडवाइस होगी कि आप एक पेन और डायरी ले लें और जो भी आप सपने देख रहे हैं या जो भी आप एस्ट्रल ट्रैवल कर रहे हैं उनको आप प्लीज़ कहीं नोट कर लीजिए, ताकि आपको ये समझ में आए कि आप क्या मैसेज रिसीव कर रहे हैं, क्या क्या गाइडेंस आपको मिल रही है, वो सपने आपको क्या बताना चाह रहे हैं, ठीक है।
और इस समय जैसे मैंने आपको बताया कि अब आप अपना सारा एंसेस्ट्रल पैटर्न, कर्मा या फिर इनर चाइल्ड वुंड्स, आपकी खुद की सबकॉन्शियस हीलिंग सब कुछ कंप्लीट कर रहे हैं, तो अब आप अपनी जो ओल्ड स्टोरीज हैं वो आप उनको ख़त्म कर रहे हैं आकाशिक रिकॉर्ड से। तो अब इस समय आप अपनी खुद की टाइमलाइंस को खुद लिख सकते हैं। आपको अब क्या चाहिए, अपनी री, अपनी स्टोरी को आप वापस रीराइट कर सकते हैं, ठीक है। सो ये बेसिकली पोर्टल है, it's all about reflection and preparation I can say. आपको ये पोर्टल दिखा रहा है कि आपको रिफ्लेक्शन करना है, यानी आपको रिफ्लेक्ट करना है, उन चीज़ों पे ध्यान देना है कि अभी भी क्या है जो आपको let go करने की ज़रूरत है, और आपको प्रिपेयर करना है उन चीज़ों के लिए कि आप अपने आप को फ्यूचर में कहाँ देखना चाहते हैं, ठीक है। अभी भी आप कहाँ स्टक हैं, अभी भी कौन सी एनर्जी है जिसको रिलीज़ करना है, उस पर आप रिफ्लेक्ट कीजिए, उन चीज़ों पे आप रिफ्लेक्शन डालिए और उन चीज़ों के लिए प्रिपरेशन कीजिए जो जहाँ पे आप खुद को देखना चाहते हैं, ठीक है। और नेगेटिव साइकिल्स का या कार्मिक साइकिल्स का ये एंड है, यानी कि इस पोर्टल की वजह से जितने भी कार्मिक साइकिल्स या नेगेटिव साइकिल्स में आप स्टक थे वहाँ से आप बाहर निकल रहे हैं, उनका अब ख़त्म हो रहा है, उनका पैटर्न, वो साइकिल्स अब आपकी लाइफ से ख़त्म हो रही हैं। और ऐसा हो सकता है कि आपको ऐसा फील हो कि आप अकेले हैं, लेकिन आपको ये बिल्कुल भी दिमाग में नहीं लेके आना है कि आप अकेले हैं, आप बिल्कुल भी अकेले नहीं हैं, ठीक है। डिवाइन आपके साथ हैं, भगवान आपके साथ हैं, यूनिवर्स आपके साथ है, आपकी सोल फैमिली आपके साथ है, आप अकेले नहीं हैं, क्योंकि ये बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी है, ठीक है। और आप सब भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं अगर आपको कोई और सिम्टम्स या कुछ और फील हो रहा है इस पोर्टल के दौरान तो, ठीक है। इस समय आपकी मैंने बताया मैनिफेस्टेशन पावर्स बहुत हाई हैं, आपके जो भी डर थे वो आप let go कर पाएंगे। अगर आप कोई किसी चीज़ से आपको डर लगता था और आप चाह रहे थे कि मुझे ये डर निकालना है मेरे अंदर से और आप नहीं निकाल पा रहे थे, पर अब इस पोर्टल की वजह से उस डर को आप अपने अंदर से निकाल पाएंगे। और इस पोर्टल में आपकी लाइफ में वो लोग भी वापस आ रहे हैं जो आपके पास्ट रिलेशनशिप्स वापस आ सकते हैं। जैसे कि अगर आपका फैमिली में किसी से झगड़ा हो गया था, किसी से भी, फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल दे रही हूँ मैं आपको, तो वो हो सकता है कि इस पोर्टल के दौरान वो लोग आपकी लाइफ में वापस से आए, वो आपसे फिर से वापस से बात करना चाहें और वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए पूरी तरीके से, जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो, ठीक है। तो क्योंकि मैंने आपको बताया कि आपका कार्मिक हीलिंग हो रही है पूरी, आपकी जो नेगेटिव साइकिल्स चल रहे थे वो उन, उनका एंड हो रहा है, तो आपके पास्ट से भी आपके रिलेशनशिप्स लोग वापस आ सकते हैं, चाहे वो आपके दोस्त हैं, चाहे आपके कलीग्स हैं, चाहे आपकी फैमिली हैं, या फिर आपके पास्ट रिलेशनशिप्स भी क्यों ना हो, वो भी वापस आ सकते हैं, ठीक है, जिनके साथ आपकी कार्मिक चीज़ें ख़त्म हो रही हैं, कंप्लीट हो रही हैं। तो ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आपको समझ में आया होगा कि ये कितना खूबसूरत और इम्पॉर्टेंट एंड ब्यूटीफुल पोर्टल है, ठीक है, डोरवे है, कॉस्मिक डोरवे है। आज के दिन आप हो सके तो मेडिटेशन करें, चाहे भले ही पाँच मिनट के लिए करें, बट करें। अपनी क्रिएटिव एनर्जी पे ज़रूर ध्यान दें, क्योंकि इस समय क्रिएटिव एनर्जी बहुत हाई है, ठीक है। अम, कुछ भी नया क्रिएट कर सकते हैं आप, जो भी आपको क्रिएट करना हो। तो ये था मेरा आज का वीडियो 2112 पोर्टल के ऊपर कि ये क्या पोर्टल है, इसमें आप क्या-क्या देख सकते हैं, ठीक है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए चैनल के साथ में। और तब तक के लिए मैं आप सभी को बहुत सारी हैप्पी Energies भेज रही हूँ, healing and light and love सब कुछ आपको भेज रही हूँ। To my soul family, take care of my, take care of yourself and see you soon.